दोस्तों घरेलू चार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हर्दिक स्वागत हैं आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं रंग गोरा करने के लिए एक बहतरीन और घरेलू और बहुत ही आसान उपाए इसके इस्तेमाल से आप 15-20 मिनट के अंदर अपने चेहरा अपना सरीर का रंग गोरा कर सकते हैं और वो भी बहुती कम समय में और बहुती आसान तरीके से दोस्तो इसके लिए हमें चाहिए टामाटर और हल्दी का पोडर थोड़ा बारिक पिसा हुआ होना चाहिए टामाटर जो हमां हमेशा सबजी बनाने में इस्तेमाल करते हैं सलाद में खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं लेकिन इसका आप ये फैदा बिलकुल नहीं जानते हो कि इसको इसकिन की इसकिन को फेर बनाने में या इसकिन का कलर गोरा करने में भी ये काम आता है दोस्तों इसके अंदर जो विटामिन C और A मौझूद है सैट्रिक एसिड मौझूद है जो इसकिन को गोरा बनाने में और इसकिन को चमाकदार बनाने में बहुत हेलफुल है, बहुत ही कारगर है दूसरा हलदी का पॉडर एंटी बैक्टिरियल प्रोपर्टी जिसके अंदर होती है जो इसकिन को इसको बीच में से काट लें, दो हिससे कर लें और एक टमाटर का अधा हिस्सा लें और इस हलदी के अंदर डिप करें हलदी का पॉडर इस टमाटर के उपर लगना चाहिए और इसको धीरे-धीरे अपने चहरे के उपर बहुत हलके हाथ से मसाज करें और पाँच मिनट तक कम से कम हलके हाथ से मसाज करें और धीरे-धीरे इस टमाटर के पीस को थोड़ा दबाते भी रहें ताकि इसका रस निकल कर आपके चहरे पर लगता रहे और ग्लो बनता रहे दोस्तो टमाटर एक नैचुरल ब्लीच के तरह काम करता है जो इसकिन को चमकदार बनाने में बहुत साहता करता है बहुत मददगार है आप पाँच मिनट तक इसको करें उसके बाद पाँच मिनट तक इसको और लगा रहने दें उसके बाद पानी से ठंडे पानी से चहरे को धोले और साफ टावल से पोश ले पहले ही दिन से आपके रंग में फरक नजर आएगा आपका गोरापन बरकरार रहेगा आप जब इसको रेगुलर इस्तेमाल करते रहेंगे धीरे धीरे आपकी जो डार्कनेस चेहरे की कालापन है वो दूर होता जाएगा और कुछ ही दिन में आप देखेंगे कि आपका चेहरा गोरा बहुत खूबसूरत इस्किन बहुत मुलाइम और गलो आपके चेहरे पर आ चुका है दोस्तो हमारे इस उपाए को आप इस्तेमाल करें और कॉमेंट के जरी फीड़बेक जरूर दें हमारे यह वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो सब्सक्राइब जरूर करें लाइक करें अपने फ्रेंड्स और रिलेटिवस के साथ भी शेयर करें ताकि इन उसकों का फाइदा उन सबकों भी मिल सके उपाय हमारे और फाइदे आप सबके इसी ख्याल के साथ अब दीजे इजाज़त जलदी ही फिराजीर होंगे कुछ नए मर्च और उनके आसान से उपायों के साथ तब तक आप हशते रहें मस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें